भजन सहिता अध्याय 78 ये मेरे लोगों मेरी शिक्षा सुनों मेरे वचनों की ओर कान लगाओ मैं अपना मुह निती वचन करने के लिए खोलूंगा मैं प्राचिनकाल की गुप्त बाते कहूंगा जिन बातों को हमने सुना और जान लिया और हमारे बापदादों ने हमसे वर् परन्तु होनहार पिड़ी के लोगों से यहोवा का गुनवादन और उसके सामर्थ और आश्चेर कर्मों का वर्नन करेंगे उसने तो याकुब में एक चितवनी ठहराई और इस्रायल में एक विवस्ता चलाई उसके विशे उसके हमारे पित्रों को आग्या दे कि तुम इन पिड़ी के लोग अर्था जो लड़के बाले उत्पन होने वाले हैं वे इन्हीं जाने और अपने अपने लड़के बालों से इस बात का बखान करने में उद्यत हो जिससे वे परमिश्वर का आस्रा करें और परमिश्वर के बड़े कामों को भूलन जाए और उसकी आग्य परमेश्वर की और सच्ची रही। एफ्राईमेयों ने तो शस्त्रधारी और धनुरदारी होने पर भी युद्ध के समय पीठ दिखा दी। उन्होंने परमेश्वर की वाचा पूरी नहीं की। और उसकी विवस्ता पर चलने से इनकार किया। और उसके बड़े कामों को और जो आश्चर कर्म उसने उनके सामने किये थे उनको भुला दिया। उसने तो उनके बाबदादों के सन्मुख मिस्र देश के सोवन के मैदान में अद्भुत कर्म किये थे। उसने समुद्र को दो भाग करके उन्हें पार कर दिया। और जल को ढहर किनाए खड़ा कर और रात भर अगनी के प्रकाश के द्वारा उनकी अगुवाई की। वह जंगल में चटाने फाड़ कर उनको मानो गहिरे जलाशेयों से मन माने पिलाता था। उसने चटान से भी धाराये निकाले और नदियों का साथ जल बहाया। तो भी वे फिर उसके विरुद्ध अधिक करते गए। और निरिजल देश में परमपधान के विरुद्ध उटते रहे। और अठी चहा के अनुसार भोजन मांग कर मन ही मन परमेश्वर की परिक्षा की। और वे परमेश्वर की विरुद्ध बोलें। और कहने लगे क्या परमेश्वर जंगल में मेज लगा सकता उसने चक्टान पर मार के जल बहातो दिया और धाराय उमड चली परंतु क्या वह रोटी भी दे सकता है क्या वह अपनी प्रजा के लिए मास भी तयार कर सकता है यहवा सुनकर क्रोध से भर गया तब याकुप के बीच आग लगी और इस्राल के विरुद्ध क्रोध भरका इस के लिए खाने को मान बरसाया और उन्हें स्वर्ग का अन्न दिया उनको शूर वीरों किसी रोटी मिली उसने उनको मनमा ने भोजन दिया उसने आकाश के पुरवाई को चलाया और अपनी शक्ति से दखिन बहाई और उसके लिए मास धुली किसी नाई बहुत परसाया और सम पूरी की, उनकी कामना बनी ही रही, उनका भोजन उनके मोही में था, कि परमेश्वर का क्रोध उन पर भढ़का, और उसके उनके हश्ट पुष्ट को घात किया, और इस्राइल के जवानों को गिरा दिया, इतने पर भी वे और अधिक पाप करते गए, और परमेश्वर के और फिरकर परमेश्वर को यतन से खोच दे थे, और उनको श्मरन होता था कि परमेश्वर हमारी चट्टान है, और परमप्रधान परमेश्वर हमारा चुडाने वाला है, तो भी उन्होंने उससे चापलू सिकी, और वे उससे जूट बोले, क्योंकि उनका रधाय उसकी ओर दुढ़न था, नवे उसकी वाचा के विशे सच्चे थे, परंतु वह जो दयालू है, वह अधर्म को ढापता और नाश नहीं करता, वह बार बार अपने क्रोध को ठंडा करता है, और अपनी जलजलाहट को पूरी रीती से भढ़कने नहीं देता, तब उसको स्मर्ण हुआ कि ये नाशमान है, ये वायू के समान है, जो चली जाती और लौट नहीं आती, उन्होंने कितनी बार जंगल में उससे बलवा किया, और निरजल देश में उसको उदास किया, वे फिरकर परमेश्वर की परिक्षा करते थे, और इस्रायल के पवित्र को खेदीद करते थे, उन्होंने न तो उसका भुजबल स्मरण किया, न वह दिन जब उसने उनको द्रोही के वश से छुड़ाया था, कि उसने क्योंकर अपने चिन्ह मिस्र देश में और अपने चमतकार सोन के मैदान में किये थे, उसने तो मिस्रियों की नहरों को लोहु बना डाला, और वे उमी की उपज कीडों को और उनकी खेती बारी टिड्डियों को खिला दी थी, उसने उनकी दाखलताओं को ओले से और उनके गुलर के पेडों को बड़े बड़े पत्थर बरसा कर नाश किया, उसने उनके पश्यों को ओले से और उनके ढोरों को बिजलियों से मिटा दिया, उसने उनके उपर अपना प्रचंड क्रोध और रोश भढ़काया और उन्हें संकट में डाला और दुखदाई दूतों का दल भेजा उसने अपने क्रोध का मारग खोला और उनके प्राणों को मुर्त्यू से न बचाया परंतु उनको मरी के वश में कर दिया और मिस्र के सब पहलोटों को मारा जो हाम के डेरों में पौरूश के पहले फल थे परंतु अपनी प्रजा को भेडबकरियों की नाई पयान कराया और जंगल में उनकी अगुवाई पशों के जुण की सिकी तब वे तो उसके चलने से बेखटक चले और उनको कुछ भए न हुआ परंतु उ उनके शत्रू समुद्र में डूब गए और उसने उनको अपने पवितर देश के सिवाने तक इसी पहाडी देश में पहुचाया जो उसने अपने दहिने हाथ से प्राप्त किया था और उसने उनके सामने अन्यजातियोंस को भगा दिया और उसकी भूमी को डोरी से माप कर बाड़ दिया और इसरैल के गोत्रों को उनके डेरों में बसाया परंटु उन्होंने प्रंप्रधन परमेश्वर की परिक्षा की और उससे बल्वा किया और उसकी चितनियों को नमाना और मुड़कर अपने पुरुखों की नाई विश्वास घात किया उन्होंने निकम म मनुष्य की नाई धोका दिया और उन्होंने उचे स्थान बना कर उसको रिश्दी लाई और खुदी हुई मुर्तियों के द्वारा उसमें जलन उपचाई परमिश्वर सुनकर रोच से भर गया और उसने इसराल को बिलकुल तज दिया और शिलो के निवास अर्थात उस परवा दिया और अपने नीजबहा के लोगों पर रोच से भर गया उनके जवान आग से भस्म हुए और उनकी कुवारियों के विवाह के गीत न गाए गये उनके याजग तलवार से मारे गये और उनकी विद्वाय रोने न पाई तब रभु मनो नीन से चोक उठा और ऐसे वीर के समान उठा जो दाक मदू पी कर ललकारता हो और उसने अपने द्रोहियों को मार कर पीछे हटा दिया और उनकी सदा की नाम धराई कराए फिर उसने यूसुप के तंबु को तज दिया और एप्राइम के गोतर को न चुना परंतु यहुदा ही के गोतर को और अपने प्रिय श्योन परवत को चुन दिया और अपने पवित्रस्थान को बहुत उचा बना दिया और पृत्वी के समान स्थिर बनाया जिसकी नेव उसने सदा के लिए डाली है फिर उसने अपने दास दावत को चुन कर भेड़ शालाओं में से ले दिया वह उसको बच्चे वाल और अपने हाथ की कुशलता से उनकी अगुवाई की